Om Shanti. वो कहते हैं कि बुरे दिन भी अच्छे के लिए आते हैं। आए हैं बुरे दिन तो कभी अच्छे भी आएंगे, गर आएंगे कभी शातिर तो फ़रिश्ते भी आएंगे। वक्त की बड़ी कमाल है, वक्त गुजरता जाता है और बदलता भी जाता है। अगर बुरा वक्त चल रहा है तो सब्र करो और अच्छा वक्त चल रहा है तो शुक्र करो। अगर हम अपनी सोच को, एटीट्यूड को, दृष्टिकोण को सही कर लें और हमेशा अच्छे व नेक कर्म करते रहें तो हम बुरे दिनों को भी अच्छे दिनों में बदल सकते हैं। समय हर तरह का आता है, अच्छा भी और बुरा भी। अमूनन लोग खुशी आने पर इस कदर खो जाते हैं कि खुद को भी भूल जाते हैं और मुक्त पंछी की तरह हवा में उड़ने लगते हैं। वहीं दूसरी ओर जब मुश्किल स्थिति का सामना करना पड़ता है तो वो ये भूल जाते हैं कि ये तो अल्पकाल की परीक्षा है जो जल्दी ही खत्म हो जाएगी। जब दुनिया में कुछ भी स्थायी नहीं तो हालात कैसे स्थायी रहेंगे। इन सब के साथ ही ये भी कहा जाता है कि अच्छे वक्त में साथ देने के लिए हजार लोग मिल जाएंगे, परंतु बुरे वक्त में हौसला देने के लिए मुश्किल से ही एक भी मिलेगा। बस हमें बदलते हालात के साथ खुद को बदलने की कला सिखाने की ज़रूरत है, तभी हम वक्त के साथ कदम से कदम मिलाकर चल पाएंगे और तभी हम जीवन की बड़ी निराशाओं से बच सकेंगे। जो व्यक्ति खुशहाल स्थिति में अधिक उत्साहित नहीं होता और दुखद स्थिति में ज़्यादा उदास नहीं होता, वही सही मायने में एक स्थिर और सुरक्षित जीवन जी पाता है। हम जीवन के इस रंगमंच पर अभिनेता के रूप में अपनी भूमिका निभा रहे हैं, इसलिए हमें दोनों स्थितियों में, चाहे सुखद हो या दुखद, समान रूप से अपनी भूमिका निभानी है और हर प्रकार की स्थिति में संतुलन बनाए रखना हमारे लिए जरूरी है। ये अच्छे अभिनय की जरूरी शर्त है। हमारे लिए सबसे जरूरी ये है कि हम हर तरह के व्यर्थ और नकारात्मक विचारों और ऊर्जा से मुक्त हो जाएं। यदि हम नॉर्थ और साउथ पोल्स को छोड़ दें तो हमेशा एक दिन सारी पृथ्वी पर 24 घंटे का ही होता है, फिर भी सभी दिन एक जैसे नहीं होते। सब दिन होत ना एक समाना, राजा हरिश्चंद्र का एक वो दिन था जब उनके खजाने में सोना भरा था, परंतु उन्हीं का एक दिन ऐसा आया कि उनका सब कुछ छिन गया और स्वयं काशी में मेहतर के घर पानी भरते रहे और शमशान में लाशें जलाते रहे। जीवन में परिवर्तन अक्सर होते रह, होते ही रहते हैं, अन्यथा जीवन डल और बोरिंग, नीरस हो जाएगा। आपने देखा होगा कि कभी-कभी एक बूढ़ा व्यक्ति अचानक अपने बचपन के दिनों के कुछ खुशी भरे पलों को याद करते हुए अपनी आंखों में चमक और चेहरे पर खुशी दिखाते हुए कहता है, वो भी क्या दिन थे, those were the days. इस प्रकार यदि हम भिन्न-भिन्न दृष्टिकोणों से विचार करें तो दिन कई प्रकार के हो सकते हैं। कुछ दिन ऐसे होते हैं जिन्हें हम बुरे दिन मानते हैं, जबकि कुछ दिन ऐसे भी होते हैं जिन्हें हम अच्छे दिन मानते हैं। हम सभी ने कुछ लोगों को ये कहते हुए सुना है, मेरे बुरे दिन आ गए हैं। आप भी कहते होंगे। दरअसल दिन ना तो बुरे होते हैं और ना ही अच्छे, क्योंकि एक दिन 24 घंटे की अवधि को दिया गया एक नाम मात्र है। ये केवल समय की एक इकाई है। लेकिन फिर भी जब हम कहते हैं मैं बुरे दिनों में हूँ या वो व्यक्ति अच्छे दिनों में है, तो इसका क्या अर्थ होता है? कभी-कभी बुरे दिन यूं ही आ जाते हैं और अगर किसी व्यक्ति का दिन खराब चल रहा है तो लोग उसे और भी बुरा महसूस कराते हैं। हो सकता है कि ऐसे लोग हों जो बिना उसकी गलती के उसकी कटु आलोचना कर रहे हों और बिना किसी आधार के उस पर आरोप लगा रहे हों, या वो जो भी भूमिका निभाता हो और जो भी काम करता हो वह पूरी तरह से विफल हो जाता हो। वो अपनी सर्वश्रेष्ठ प्रयास करता है, फिर भी सफलता उससे दूर रहती है। वो कुछ लोगों से प्रेम करता है और उनके प्रति शुभ कामना रखता है, फिर भी ये लोग उससे अलग हो जाते हैं या उसको उसके शत्रु या प्रतिद्वंदी बन जाते हैं। उसने कोई बुरा काम नहीं किया है, फिर भी उसका मन में शांति नहीं है और उसे लगता है कि उसके दिल से खुशी पूरी तरह से गायब है। उन्हीं लोगों ने जिनकी उन्होंने आवश्यकता के समय मदद की थी, सहायता की थी, अब उन्हीं ने उससे मुंह मोड़ लिया है और उसकी भलाई के प्रति तनिक भी चिंता नहीं दिखाई। लोग उसकी कमियां गिनाते हैं, उसकी कमजोरियों पर गहरा प्रहार करते हैं और उसके घावों को खोलने या कुदेरने की कोशिश करते हैं। और जब किसी का दिन अच्छा चल रहा होता है तो लोग उसकी मदद करने के लिए आगे आते हैं, उसके कार्यों और गुणों की सराहना करते हैं।
और उसे पसंद या प्यार करते हैं। उसे लगता है रिश्तों में खुशी है, उसके पास सहन शक्ति है, अच्छा स्वास्थ्य है, हेल्थ है और वो काफ़ी आसान, इजी, सहज फील करता है जीवन में। उसे लगता है कि लोग उसके साथ अब मिसकंडक्ट, दुर्व्यवहार नहीं करते हैं और चाहे वो कोई भी कार्य करे उसे आमतौर पर सफलता मिल जाती है। ये भी देखा गया है कि व्यक्ति के दिनों में परिवर्तन भी होता है। इतिहास ऐसे उदाहरणों से भरा पड़ा है कि राजा भी भिखारी बन गए या सामान्य व्यक्ति भी सिंहासन पर विराजमान हो गए। लेकिन हम ये याद रखने की जरूरत है कि हमारे भाग्य में बदलाव या हमारे दिनों में बदलाव हमारे अपने कार्यों की क्वालिटी में हुए बदलाव के कारण होता है। कुछ लोग कहते हैं कि दिनों में परिवर्तन हमारे स्टार्स, ग्रह नक्षत्रों में परिवर्तन के कारण होता है, लेकिन आकाश के तारे भी आत्माओं के कर्मों के कारण बदलते हैं। हम सभी आत्माएं ही अब पृथ्वी पर तारे हैं। आकाश के तारों और धरती के तारों का एक रिलेशन है, एक लिंक है। सारी प्रकृति हमारे ही कर्मों से प्रभावित होती है और इसलिए हम अपने भाग्य के निर्माता स्वयं हैं। याद रख लीजिए, we are the builders and makers of our own fortune. हम अपना भाग्य स्वयं निर्धारित करते हैं। We determine our own destiny. तो बेसिकली बुरे दिन वो दिन होते हैं जब कोई व्यक्ति बुरे विचार रखता है या बुरे काम करता है, और अच्छे दिन बेसिकली वे दिन होते हैं जब व्यक्ति अच्छा सोचता है और अच्छा करता है। इसलिए हमें अपनी आत्म जांच करने की जरूरत है। हमारे विचार हमारी भावनाएं बनाते हैं, फीलिंग्स बनाते हैं। इसलिए यदि हम अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं तो सबसे अच्छी बात जो हम कर सकते हैं वो है कि हम जिस तरह से सोच रहे हैं उसे बदलने का प्रयास करें। अपने आप पर कुछ दया दिखाएं। हमें खुद को वो प्यार देने की ज़रूरत है जो हम दूसरों से पाना चाहते हैं। यदि हमारा मन हमसे ऐसी बातें कह रहा है जो हम अपने सबसे अच्छे दोस्त से नहीं कहेंगे, जैसे तुम बिल्कुल बेकार हो, कोई तुमसे प्यार नहीं करता, तो हम वास्तव में खुद के प्रति दयालु नहीं हैं। जब तक हम उसमें बदलाव नहीं कर लेते तब तक हमें बेहतर महसूस नहीं होगा। हमें खुद को और दूसरों को दोष देना बंद करना होगा, खुद को और दूसरों को माफ करना होगा और अपने को आलोचना, अपनी आलोचना करना बंद करने का प्रयास करना पड़ेगा और अपने एक बेहतरीन दोस्त अपना बनना होगा। यदि हमारे दिन खराब हैं तो ये हमें ऐसा महसूस करा सकता है जैसे हमारा पूरा जीवन सबसे खराब है, पर ऐसा नहीं है। स्वीकार करें कि ये सिर्फ थोड़े टाइम की या एक दिन की बात है और मेरा कल इससे डिफरेंट होने वाला है। हमें तनाव, चिंता, दुख और क्लेश के दिनों में ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि ये विपरीत दिन भी बदल जाएंगे, क्योंकि इस दुनिया में कुछ भी हमेशा के लिए नहीं रहता है। Nothing in this world stays for forever. जैसे रात के बाद दिन आता है, इसी तरह देर सवेर अच्छे दिन बुरे बुरे दिनों के बाद ही आएंगे। इसलिए हमें धैर्य रखना चाहिए, क्योंकि हमारे बुरे दिन हमारे ही कार्यों के, हमारे ही कर्मों का परिणाम है। इसलिए हम उनसे भाग नहीं सकते। खुशी से या भारी मन से जैसे हम चाहें उनका सामना हमें करना होगा। हम उनसे बच नहीं सकते। हम केवल खुद को उनसे सुरक्षित रखने के लिए या खुद को उनसे बचाने के लिए उपाय कर सकते हैं। स्टार्स को कोसने या दुर्भाग्य पर रोने या लोगों पर हमें छोड़ने या हमारे लिए दुख पैदा करने का आरोप लगाने का कोई फायदा नहीं है। दूसरी ओर हमें इन कठिन परिस्थितियों से सबक लेना चाहिए और इन्हें सेल्फ डेवलपमेंट, आत्म विकास के लिए एक अभ्यास या क्राइसिस मैनेजमेंट यानी संकट प्रबंधन की ट्रेनिंग के रूप में मानना चाहिए। जो कुछ हमारे साथ जीवन में होता है वो हमें कुछ ना कुछ सिखाने के लिए होता है। जब जीवन हम पर कठिन प्रहार करता है तो हम आगे बढ़ने और कुछ सीखने के लिए मजबूर हो जाते हैं। हर भयानक प्रतीत होने वाली चीज में, हर दिल टूटने पर, हर आपदा में सीखने लायक एक सबक होता है, जिससे किसी न किसी तरह से हम अपने और अपने मूल्यों के बारे में जागरूकता और समझ का विस्तार करना होता है। यदि हम सबक तलाशने की कोशिश करें और अपनी चुनौतियों को एक व्यक्ति के रूप में विकसित होने और अपनी स्थिति में सुधार करने में उपयोग करें तो शायद हम परीक्षा में अच्छे अंकों या सम्मान के साथ पास हो सकते हैं। यदि उन सभी के लिए भी एक सबक है, इसके लिए जिनके बुरे दिन नहीं हैं, वो सबक ये है कि वो कम से कम उन लोगों के प्रति सहानुभूति तो रख ही सकते हैं जो कठिन दौर से गुजर रहे हैं।
यदि वो किसी अन्य प्रकार से सहायता नहीं कर सकते तो भी उन्हें ऐसा, ऐसे लोगों की कमियां नहीं बतानी चाहिए और उनसे अभद्रता से बात नहीं करनी चाहिए जो जीवन के कठिन दौर से गुजर रहे हैं। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि एक दिन हमें भी जीवन में ना चाहते हुए भी ऐसी ही परीक्षाओं और ऐसी ही स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही जब किसी के अच्छे दिन अच्छे दिन चल रहे हों तो उसे अपना भाग्य पर घमंड, भाग्य की बोस्टिंग भी नहीं करनी चाहिए। कोई नहीं जानता कब किसी का वक्त बदल जाए, कोई भी बुरे दिन आने का पूर्व अनुमान नहीं लगा सकता। इसलिए आइए हम घमंड, खुद की बड़ाई और स्वयं की प्रशंसा करने से बचें। किसी को हर्ष और उल्लास हो सकता है और संतुष्टि महसूस हो सकती है कि उसने अच्छा काम किया है। किसी को अपनी क्षमताओं पर भरोसा भी होना चाहिए। लेकिन यदि कोई बार-बार इसी धुन पर गुनगुनाता रहे, सभी सभाओं और सभी अवसरों पर अपनी सफलता के इतने गीत गाता जाए कि दूसरों को लगे कि उन्हें दोयम दर्जे का या कम बुद्धिमान, कम साहसी या कम गुणों वाला दिखाने की कोशिश की जा रही है, वो भी ठीक नहीं है। इस तरह उनके आत्मसम्मान की भावना को ठेस पहुंचाया जा रहा है, ये भी ठीक नहीं है। इसलिए चाहे दिन अच्छे हों या बुरे हों, हम अपने कार्यों में हमेशा अच्छे रहना चाहिए। अपनी मन स्थिति दूसरों के साथ, अपने व्यवहार और संबंधों, अपने दृष्टिकोण में हमेशा अच्छे रहना चाहिए और जीवन में अलग-अलग परिस्थितियों के प्रति अपनी प्रतिक्रिया में हमेशा अच्छे रहना चाहिए। यदि हम इस मार्ग को अपना लें तो हमारे बुरे दिन भी अच्छे दिनों में बदल सकते हैं। धैर्य रखें, patience से काम लें, अच्छे सोच रखें, अच्छे कर्म करें तो एक ना एक दिन बुरे दिन अच्छे दिनों में बदल जाएंगे। Om Shanti.